चलिए गाइस, जल्दी से बता देता हूँ, इस वीडियो में हम लोग इस स्टॉक को Enfuse सॉल्यूशन को डिस्कस करेंगे और इसके बाद कुछ मेजर स्टॉक्स हैं जिसमें एफ I I's और डी I I's दोनों जो है बाइंग कर रहे हैं, तो उनमें भी कहाँ पे एंट्री कर सकते हैं ये हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Enfuse सॉल्यूशन को डिस्कस कर लेते हैं। आप में से ज़्यादातर लोग इसका नाम नहीं जानते होंगे और इसके बारे में जानना है तो आप मार्केट कैप देख लीजिए, सौ करोड़ से भी कम का मार्केट कैप है, लेकिन फंडामेंटल में कुछ भी ख़राब नहीं दिखाई देता। प्रमोटर्स मैक्सिमम जो होल्ड करके रख सकते हैं वो होल्ड कर रहे हैं, कुछ भी प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को गिरवी नहीं रखा। हाँ, थोड़ा डेट है इसके ऊपर, जिसका डेट टू इक्विटी रेशियो आप देख सकते हैं पॉइंट एट सेवन है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन आ, आ, जानने वाली बात है, ठीक है। तो फाइनेंशियल्स भी अच्छे हैं इसके। अब इसमें आप आ, अगर इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो में जाके देखोगे तो F I I D I I इसमें नहीं है, ओके। लेकिन अगर आप इसमें प्रॉफिट एंड लॉसेस में जाके इसका रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट या ईपीएस चेक करोगे तो आपको ये बढ़ता हुआ ही दिखेगा। बहुत खतरनाक तरीके से नहीं बढ़ रहा है लेकिन बढ़ ज़रूर रहा है। तो इसमें कुछ भी ख़राब देखने को नहीं मिल रहा। अभी यहाँ पे पीई रेशियो और प्राइस चार्ट देखेंगे तो आपको कुछ खास समझ में आएगा नहीं। इवन आपके ब्रोकर के ऐप पे अगर इसका कैंडल स्टिक चार्ट देखोगे तो बहुत वॉलेटिलिटी इसमें चल रही है, ठीक है। तो आ, हम लोग ये कर सकते हैं, देखो जो लोग रिस्क लेने आए हो, जो इस तरह के स्टॉक्स ढूंढते रहते हैं जिनके मार्केट कैप अभी बहुत कम हो लेकिन फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग हो, उनके लिए सिर्फ ये स्टॉक है, बिगिनर्स के लिए नहीं है। तो जो रिस्क टेकर्स हैं वो इस स्टॉक के बारे में सोच सकते हैं। मैं इसको कंसिडर कर रहा हूँ फ़िलहाल, जब तक इसमें कोई ख़राबी नहीं दिखती फंडामेंटल्स में, मैं इसमें थोड़ा सा पैसा Enfuse करना चाह रहा हूँ। ओ वाह, Enfuse में Enfuse करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो अभी जो इसका प्राइस चल रहा है वो है एक सौ बारह रुपये और लगभग सौ के ये थोड़ा सा नीचे जाके अभी आपको रिवर्सल लेता हुआ दिखेगा। जब आप इसका कैंडल वाला चार्ट देखोगे ना, तब आपको ऐसा सौ के नीचे थोड़ा जाते ही इसने वहाँ से बाउंस लिया और काफ़ी अच्छा बाउंस लिया। लेकिन मैं जब इसमें एंट्री करूँगा, अगर मान लो इस महीने इसमें फिर से गिरावट होती है और ये सौ से नीचे दोबारा जाता है तो 85 में मैं इसमें एक छोटी क्वांटिटी बाय करूँगा। ये किसके लिए? ये सिर्फ इस महीने के लिए, अप्रैल के लिए, ठीक है। अगले महीने ये टारगेट मेरे चेंज हो जाएंगे। आप में से अगर कोई भी इंटरेस्टेड है तो मुझे इसी वीडियो के कमेंट में अगले महीने या कभी भी जब भी आप इंटरेस्टेड हो इसमें कमेंट कर दोगे तो मैं उस महीने का जो मेरा टारगेट होगा इसमें मैं वो आपको बता दूंगा। अभी फ़िलहाल एट्टी फाइव रुपीज़ का मेरा इसमें टारगेट है। तो ये एक हिडन स्टॉक हो गया, शायद आप में से ज़्यादातर को या मुझे लगता है सबको ही नहीं पता होगा इस स्टॉक के बारे में। तो अगला स्टॉक हम लोग जो डिस्कस करेंगे उसमें एफ आई आई या डी आई आई ने अपनी स्टेक को जो है बढ़ाया है।
स्टॉक का नाम है Sumitomo Chemical इंडिया लिमिटेड। बहुत ही ज़्यादा फेमस स्टॉक है ये, लेकिन बहुत ही ज़्यादा पैनिक मोड में चल रहा है। आप यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो यहाँ से जो इसने गिरना शुरू किया है वो गिर ही रहा है कंटिन्यूसली। ठीक है, इसमें हमने एक डिस्कशन किया था पिछले किसी वीडियो में, वहाँ पे मैंने बोला था कि 340 का इसका हमारा मंथली एसआईपी लेवल हिट हुआ है, तो जिसको बाई करना था उन्होंने बाई किया है, मैंने इग्नोर किया था। क्यों? क्योंकि इसका जो पीई रेशियो है ये हमको कंटिन्यूसली क्या हो रहा था, गिरता हुआ दिख रहा था और ये पीई जो है ऊपर जाता हुआ दिख रहा था। ठीक है, और मेरे पास ऑलरेडी इसका स्टेक काफ़ी नीचे पे था, तो इसीलिए मैं इसमें यहाँ पे बाइंग नहीं करना चाह रहा था। लेकिन अभी कोई नई एंट्री भी करना चाह रहा है, न्यू एंट्री करना चाह रहा है, तो उसके लिए भी मैं इसको शायद यहाँ सजेस्ट नहीं ही करता। ठीक है, छूट जाता वो अलग बात है, लेकिन आप देखिए तीन साल के भी अगर आप पीई रेशियो देखेंगे तो ईपीएस यहाँ पे कंसिस्टेंसी में गिर रहा है, पीई ऊपर जा रहा है, मीडियन से काफ़ी ऊपर निकल चुका है, तो इसीलिए इसको हमने थोड़ा सा इग्नोर किया था। लेकिन अभी ये ऐसा टाइम आया है कि हमारा जो लोएस्ट पॉसिबल टारगेट होता है, जैसे लोएस्ट पॉसिबल टारगेट इसमें मेरा जो इस साल का है, पूरे साल का, वो है 300 के थोड़े ही नीचे, 300 बोलिए 295 के आसपास जो है लोएस्ट पॉसिबल टारगेट है। इससे नीचे मैं इस साल में एंटर नहीं करूँगा या एवरेज नहीं करूँगा। ठीक है, तो उस हिसाब से 340 में एंटर भी किया जा सकता था, थोड़ा रिस्क लेने के लिए अगर रेडी रहते हैं तो 340 में एंटर किया जा सकता था। अभी भी प्राइस कोई बहुत ख़राब नहीं है, एंट्री करना चाहो तो कर सकते हो। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि इन्वेस्टर्स में आके अगर आप देखोगे तो प्रमोटर्स ने मैक्सिमम जो पॉसिबल होता है, मैक्सिमम मतलब प्रमोटर 75% से ज़्यादा होल्ड करके रख नहीं सकते, है ना, तो इसीलिए इन्होंने मैक्सिमम होल्ड करके रखा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे FII ने कुछ पॉइंट्स में अपना स्टेक बढ़ाया है, DII ने भी कुछ पॉइंट्स में अपना स्टेक बढ़ाया है। मतलब कहाँ से आया वो? पब्लिक के पास से। तो जब भी पब्लिक के पास से, मैंने आपको कई बार बताया है, पब्लिक के पास से जब भी प्रमोटर FII या DII कुछ स्टेक्स खींचते हैं तो आप समझ जाना उसमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव होने वाला है। ठीक है, तो इसमें अभी थोड़ी पॉजिटिविटी मुझे शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिखाई दे रही है। बाकी अगर प्रॉफिट एंड लॉसेस देखेंगे तो आपको ईपीएस से ही वैसे पता चल गया, यहाँ उतना देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ईपीएस भी वही सेम चीज़ बताता है कि यहाँ पे जो है ये गिर गया है, है ना। जो रिजल्ट्स हैं वो अभी फ़िलहाल लास्ट ट्वेल्व मंथ्स के अच्छे नहीं दिखाई दे रहे। तो आपका डिसीजन है, आप रिस्क लेना चाहो तो आप यहाँ पे भी एंटर कर सकते हो। स्टॉक रिस्क लायक नहीं, मतलब स्टॉक बहुत अच्छा है तो आप ले लोगे तो कभी ना कभी तो ये ऊपर जाना चाहिए। मार्केट कैप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा मार्केट कैप है, डेट फ्री कंपनी है, सेवेंटी फाइव परसेंट ये हमने डिस्कस कर ही लिया, डिविडेंड भी देती है कंपनी और फाइनेंशियल्स देख सकते हैं बहुत अच्छी है। तो अगर किसी को एंट्री लेनी है तो एंट्री आप लेना चाहो तो अभी इस मोमेंट में भी ले सकते हो, लेकिन अगर थोड़ी बहुत गिरावट दिख जाए तो पैनिक मत होना।
ठीक है। अभी कैंडल अगर हम लोग देखेंगे, कैंडल चार्ट हम लोग देखेंगे तो ये अभी अपर बॉलिंजर के पास चल रहा है, अगर डेली कैंडल का चार्ट देखोगे, ठीक है। तो मुझे लगता है शायद 400 के आसपास से ये वापस नीचे थोड़ा प्रेशर दिखा सकता है। अब ये वापस इस बॉटम पे आएगा या नहीं उसकी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो अराउंड 360 को अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक कर देता है तो शायद ये नीचे आ जाए, लेकिन आ, मुझे लगता है 360 65 के आसपास में थोड़ी इसमें बाइंग दोबारा दिखेगी और उसके बाद हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि इसमें कहाँ पे बाइंग करनी है। लेकिन जो लोग ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहते, ज़्यादा टाइम नहीं है जिनके पास सोचने के लिए, वो इस प्रेजेंट लेवल पे भी एंट्री कर सकते हैं और थोड़ा बहुत जो भी यहाँ पे खेल चलेगा, लेकिन अल्टीमेटली ये ऊपर ही जाना चाहिए मेरे हिसाब से। तो यहाँ से अगर ये ऊपर जाता है तो ऊपर की तरफ में प्रॉफिट बुकिंग का जो लेवल है वो 550 के आसपास है, ठीक है, इसके आसपास ही है यहाँ पे। और इसको अगर ब्रेक कर देता है तो आपको पता ही है, फिर ये ऑल टाइम हाई ब्रेक करने के बाद ब्रेकआउट एंट्री भी होती है, मोमेंटम एंट्री होती है, है ना। तो फिर ये 550 पे नहीं रुकेगा, फिर ये बहुत ऊपर जाएगा, तब 700-800 पे भी जा सकता है। अगला स्टॉक है Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited, GRSE के नाम से आपको ये आपके ब्रोकर के ऐप पे दिखेगा। मार्केट वगैरह देख सकते हैं। और काम क्या करती है तो ऑब्वियसली शिपयार्ड वगैरह का काम करती है। क्या डिलीवर करती है तो warship delivery 100 warships to Indian Navy, Indian Coast Guard वगैरह वगैरह, जो भी आपको समझ में आ गया होगा बेसिकली ये करती क्या है, ठीक है। तो डिफेंस वगैरह के रिलेटेड जो भी कंपनीज है उनमें आपको इस तरह की बाइंग दिख रही दिख रही होगी अभी रिसेंट टाइम में। अभी स्टॉक का अगर पीई देखेंगे तो इंडस्ट्री पीई से आधा चल रहा है। प्रमोटर्स ने होल्डिंग जो है वो अपनी मैक्सिमम बना के रखी है, डिविडेंड भी ये कंपनी दे रही है, इसमें से प्रमोटर्स की होल्डिंग में से प्लेज कुछ भी नहीं रखा हुआ है। डेट फ्री कंपनी है। देखो डेट फ्री जब भी कोई कंपनी रहती है ना, बहुत अच्छा एक फीलिंग आता है। फिर फाइनेंशियल्स देखिए बहुत अच्छे हैं, तो कंपनी में कोई खराबी नहीं है, इसीलिए आपको इसका मैक्सिमम टाइम का चार्ट हमेशा ऊपर जाता हुआ दिखेगा। मतलब बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निकल चार्ट इसका है, बहुत ही अच्छा इसका फंडामेंटल है, तो इसमें अगर एंट्री मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। अभी ये मेरे ट्रैकर में बहुत पहले से है, मुझे पता नहीं, याद नहीं है मैंने आपको कभी ये बताया या नहीं इसके बारे में, लेकिन ये मेरे ट्रैकर में बहुत टाइम से है। मैं इसमें एंट्री ढूंढ रहा हूँ लेकिन कभी एंट्री मिलती नहीं है मुझे मेरे लेवल पे, ठीक है। अभी पिछले महीने भी मेरा जो इसमें टारगेट था वो 640 का जीटीटी लगा हुआ था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये लगभग 675 के आसपास से ही वापस भाग गया ऊपर। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 675 का प्राइस था, वहाँ से ये ऊपर पलट गया, नहीं तो 640 पे आता तो ये मेरा बाय हो जाता। सॉरी, इसमें आपको लग रहा होगा कि 700 से ऊपर है, लेकिन नहीं, आपके ब्रोकर के ऐप में आप चेक करोगे डेली कैंडल वाला चार्ट देखना तो वहाँ पे आपको ये 675 के आसपास आता हुआ, यहाँ तक आता हुआ आपको दिखेगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ हुआ था और मेरी बाइंग यहाँ पे 640 पे ही थी, तो थोड़ा से गैप के लिए मेरे इसमें एंट्री होने से बच गई। तो छूट गया तो छूट गया, कोई बात नहीं। अभी मैं इसमें पैनिक एंट्री नहीं करूँगा। महंगा मिलेगा तो महंगा मिलेगा, अब जो रूल है वो रूल के साथ चलना है, ठीक है। बाकी इसका पीई रेशियो देखेंगे तो पीई रेशियो ईपीएस आपको बढ़ता हुआ दिखाएगा, मीडियन यहाँ है और पीई इसका बहुत ऊपर साथ में ही चल रहा है, ईपीएस के आसपास में ही चल रहा है। तो ये भी हमको ये बोल रहा है कि इसमें बेटा थोड़ा वेट करो, है ना। इसमें अगर तीन साल का भी चार्ट देखेंगे कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा, ईपीएस वैसे ही आपको बढ़ता हुआ और ई पी पीई जो है इसमें भी आपको मीडियन से काफ़ी ऊपर देखने को मिलेगा। तो इसके हिसाब से जाएंगे तो इसमें एंट्री अभी भी बोल रहा है कि नहीं करनी चाहिए, ठीक है। चलो देखते हैं, कोई बात नहीं, कब इसमें एंट्री मिलती है हम लोग देखेंगे। आज डिस्कस कर लिया है तो आपके भी दिमाग में ये रहेगा। अब इसमें पॉजिटिव चीज़ ये भी है कि प्रमोटर्स ने यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं किए हैं और एफ आई आईज़ ने इसमें बहुत अच्छा स्टेक इंक्रीज़ किया है, डी I eyes ने अपना स्टेक इंक्रीज़ किया है, तो ऑब्वियसली कहाँ से खींचा होगा, वो यहाँ से पब्लिक से ही खींचा है। तो ये भी काफ़ी पॉजिटिव मूव दिखाई दे रहा है, ठीक है। आ, बाकी प्रॉफिट एंड लॉसेस वगैरह जो है वो आपको ईपीएस से पता चल जाता है, मैंने आपको कई बार बताया है। तो ईपीएस में अगर आ, आपको तेज़ी दिख रही है तो प्रॉफिट एंड लॉसेस सही काम कर रहे हैं, ओके। तो इसको भी क्या करना है, अभी ट्रैकर में ऐड कर लेना है। और इस महीने अगर बाइंग के रेंजेस आपको देखने हैं तो पहले इसको साढ़े सात सौ या सात सौ के नीचे जाने दो अप्रैल मंथ में, तभी हम लोग इसमें एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। अदरवाइज़ थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। चार्ट देख के लग नहीं रहा होगा कि रिस्की हो जाएगा, लेकिन मेरी नज़र में रिस्की रहेगा ये जब तक मेरे लेवल्स के आसपास नहीं आता। अगला स्टॉक है Stove Kraft लिमिटेड। आपने शायद इसके बारे में नहीं सुना होगा, लेकिन स्टोव वर्ड जो है हम लोग कई बार यूज़ करते हैं, उसी से रिलेटेड इसका बिजनेस है। आपने पिजन ब्रांड के बारे में सुना होगा, गिल्मा एक बहुत ही फेमस ब्रांड है, इसके बारे में सुना होगा, और इससे भी ज़्यादा फेमस है ब्लैक एंड डेकर। तो इस ब्रांड का भी ये एक्सक्लूसिव पार्टनर है, ठीक है। तो इसी में ये डील करते हैं। मार्केट कैप बहुत ज़्यादा नहीं है, चौदह सौ अस्सी करोड़ का मार्केट कैप दिखाई देता है। डेट भी बहुत ज़्यादा नहीं है, प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी खासी है, लेकिन नेगेटिव चीज़ मेरे लिए जो है वो है इसकी प्लेजिंग। फाइव परसेंट से ज़्यादा अगर किसी में भी प्रमोटर्स अपना प्लेज कर देते हैं स्टेक, तो मेरे लिए वो नेगेटिव हो जाता है। तो वैसे ही मेरे लिए नेगेटिव हो गया है यहाँ पे, तो मैं इसमें एंट्री नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी हम लोग इसे डिस्कस कर लेते हैं जिनको इंटरेस्ट होगा इसमें उनके लिए। फाइनेंशियल्स देख सकते हैं, फाइनेंशियल्स कमज़ोर दिखाई दे रहे हैं और स्टॉक का पीई जो है अपने इंडस्ट्री पीई के आसपास ही दिखाई दे रहा है। तो इसमें आगे इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो में जाके देखेंगे तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा स्टेक बढ़ाया है, यहाँ पे भी स्टेक बढ़ाया है। तो पॉजिटिव चीज़ यही है कि FII और DII ने अपना स्टेक इसमें इंक्रीज़ किया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। पब्लिक से इन्होंने स्टेक खींच के इंक्रीज़ किया है अपना। और प्रॉफिट एंड लॉसेस वगैरह देखेंगे तो चलिए देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमको ईपीएस में दिख जाएगा। मैक्सिमम टाइम का चार्ट देखेंगे तो मार्केट में जब से लिस्ट हुई थी तब इसमें तेज़ी बहुत दिखाई दी थी, बिकॉज ऑब्वियसली जो ब्रांड्स के नाम इसमें कनेक्टेड हैं उनके नाम पे शायद बाइंग हुई होगी, मुझे पता नहीं, कुछ अलग न्यूज़ थी तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना। वहाँ से जो इसमें गिरावट शुरू हुई है तो वो काफ़ी टाइम से चल रही है, 2021 से इसने गिरना शुरू किया और इसमें कई सारे स्टॉक्स आपने देखे होंगे मार्केट में रिकवर हो चुके हैं, रिकवर कर रहे हैं, लेकिन इसमें कोई रिकवरी नहीं दिख रही। तो अभी ये बॉटम पे ही चल रहा है, ये अपना जो पिछला बॉटम था उसी के आसपास चल रहा है। बाकी बात करेंगे इसके ईपीएस की, पीई रेशियो की, तो ईपीएस भी इसका कंटिन्यू गिर रहा है, पीई ऊपर चल रहा है, मीडियन यहाँ पर है, तो गैप काफ़ी ज़्यादा है इसमें। इवन अगर तीन साल का इसमें रिजल्ट देखेंगे तो ईपीएस कंटिन्यूस गिरता हुआ, पीई ऊपर और गैप अपने मीडियन से बहुत ज़्यादा बनाया हुआ है। तो अभी भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर ले करने के लिए पीई रेशियो जो है वो मना कर रहा है। अभी फिर भी कुछ लोगों को अगर इसमें इंटरेस्ट है इन्वेस्टर्स एक्शन देख के, तो आप इसमें एंट्री करना चाहो तो मेरे हिसाब से देखो, मैं अपना बता देता हूँ, अगर मैं इसमें एंट्री करना चाहता तो 320 के ऊपर मैं कभी नहीं करता। ओके, जिस तरह के इसके फंडामेंटल्स हैं, 320 के ऊपर में मैं इसमें रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेता, और 320 पे जब ये जाएगा ना तो लोग इसमें एक्स्ट्रा पैनिक करेंगे, ठीक है। लेकिन 320 या उसके नीचे जाता है तो दो सौ पैंतीस के आसपास, ये बहुत अल्टीमेट लोएस्ट पॉसिबल लेवल्स हैं, तो यहाँ पे रिस्क लिया जा सकता है, है ना। ये दो लेवल्स जो हैं इस पे रिस्क लिया जाता है, यहाँ पे थोड़ा से स्टेक्स, यहाँ पे थोड़े ज़्यादा स्टेक्स, और फिर आप इसको भूल सकते हो लेके। मैं फ़िलहाल इसे इग्नोर कर रहा हूँ only because of this pledging. अगर इसमें कुछ मुझे बेटरमेंट दिखाई देता है, कुछ इम्प्रूवमेंट दिखाई देता है, तो फिर मैं इसके बारे में सोचूंगा अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं इससे बाहर हूँ। अगला स्टॉक है कैमलिन फाइन साइंस लिमिटेड। बहुत ज़्यादा यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, सिंपल लिखा है कि स्पेशलिटी केमिकल के बिजनेस में ये डील करती है, ठीक है। तो आपको इसके बारे में पता था या नहीं आप बताना, मुझे लगता है आपको शायद ट्वेंटी परसेंट लोगों को ये पता होगा इसके बारे में। आ, कमेंट करके बताना आपको पता है या नहीं, ठीक है। मार्केट कैप कुछ ज़्यादा नहीं है, छोटी कंपनी है और प्रमोटर्स की होल्डिंग 48% है, इसमें से प्लेजिंग कुछ भी नहीं है, डिविडेंड नहीं देती कंपनी। और डेट देखेंगे तो डेट इक्विटी रेशियो वन से कम है और इसमें स्टॉक का पीई दिखाई नहीं दे रहा, ये मेरे लिए थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है। जब भी पीई नहीं दिखता ना तो मुझे थोड़ा नेगेटिव फील आता है। बाकी इन्वेस्टर्स में जाके आप देखेंगे तो प्रमोटर्स का स्टेक सेम ही है, लगभग पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट बढ़ा है ये। लेकिन स्ट्रॉन्ग चीज़ ये है कि यहाँ पे FII ने और DII ने अच्छा खासा स्टेक जो है अपना इंक्रीज़ किया है। गवर्नमेंट का भी कुछ स्टेक बीच में आया था लेकिन फिर वो एग्ज़िट हो गए वहाँ से।
बाकी पब्लिक जो है, पब्लिक से ही ये स्टेक इन दोनों ने लिया है। तो यहाँ पे ये पॉजिटिव चीज़ दिखाई दे रही है, काफ़ी पॉजिटिव चीज़ दिखाई दे रही है। बहुत ज़्यादा stake F I D I नहीं होल्ड करके चल रहे हैं, लेकिन फिर भी जिस हिसाब से स्टेक इन्होंने बढ़ाया है वो एक अच्छी बात है। ठीक है, अब इसके मैक्सिमम टाइम के चार्ट में आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा दिखाई देगी, तो कंसिस्टेंट आपको ये बना के पैसे नहीं देगा। तो इस तरह के स्टॉक में मैं थोड़ा कम ही इंटरेस्टेड रहता हूँ, लेकिन स्विंग ट्रेडर्स अगर इसमें एंटर करना चाहते हैं या कुछ लोग हैं जो सीखना चाहते हैं, ठीक है, तो उन लोगों के लिए ये जो लेवल है, प्रेजेंट लेवल जो अभी चल रहा है, अभी जैसे लगभग 85-90 के आसपास से ये दोबारा पलटा ऊपर की तरफ, तो 85-90 का जो लेवल है वो इस साल का अल्टीमेट लोएस्ट पॉसिबल लेवल है मेरे लिए। ठीक है, इसके नीचे नहीं जाएगा ऐसा नहीं बोल रहा मैं, लेकिन इसके 85-90 के नीचे अगर ये जाता तो मैं एवरेज नहीं करता अगर मैं इसे होल्ड कर रहा होता। आई होप आप, आई होप आप समझ रहे हो कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो अगर किसी को आ, कुछ पैसे शॉर्ट टर्म में बनाने हैं, मान लो जैसे यहाँ पे एंटर किया, यहाँ पे बेचने के बारे में सोच लिया, यहाँ पे एंटर किया, यहाँ बेचने के बारे में सोच लिया, ठीक है, तो इस तरह इसी को बोलते हैं स्विंग ट्रेडिंग। तो इस तरह से अगर कोई स्विंग ट्रेडिंग करना चाहता है तो यहाँ पे एंट्री की जा सकती है और यहाँ कहीं ऊपर आपको मिले तो ऊपर में आप इसे बेच सकते हो, जैसे 210 के आसपास में बेच सकते हो, है ना, इस प्राइस के आसपास में ये प्रॉफिट बुकिंग का लेवल है। तो यहाँ पे अगर आपको बेचना है आप बेच सकते हो। यहाँ से अगर थोड़ा और नीचे चला जाता है तो इग्नोर करो, जो कभी भी पलटेगा, जैसे ये इसकी आदत है, ये पलटने की तो आदत है इसको, है ना, पलटता है लेकिन बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाता। तो इसीलिए हमको क्या करना है, इसको बेच देना है, नीचे बाय करना है, ऊपर बेचते रहना है। तो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं। मेरा वो स्टाइल नहीं है इसलिए मैं थोड़ा इसमें एंट्री करने से बचूंगा, लेकिन अगर आपको एंट्री करनी है तो यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं और 210 200 के आसपास में इस रेंज में कहीं पर आप बेचना चाहो तो बेच के थोड़ा बहुत पैसे बना सकते हो। पीई रेशियो की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, देखिए ये बिल्कुल नीचे गिरा हुआ है, है ना, तो इसका मतलब है इसके प्रॉफिट एंड लॉसेस जो है बहुत ख़राब आए हैं, तो ये और गिर सकता है। ठीक है, अभी इसको अगर आप देखो तीन साल के चार्ट में देखोगे तो यहाँ पे भी ये बहुत बुरी गिरावट दिखाई दे रही है, मीडियन के बहुत ऊपर ये चल रहा है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो मैं तो यहाँ पे भी एंटर नहीं करूँगा, जहाँ पे मेरा लोएस्ट पॉसिबल है ना पॉइंट, यहाँ पे भी मैं एंटर करने से इसमें बचूंगा। मैं दूसरे अच्छे स्टॉक्स देख लूँगा जहाँ पे ईपीएस थोड़ा बहुत बेटर है या आ, बहुत फेमस कंपनी है या बिजनेस बहुत वाइड है। इस तरह की कंपनी में मैं एंटर नहीं करूँगा जिसका पीई तक मेंशन नहीं है, मेरे लिए ये वैसे ही नेगेटिव हो जाता है थोड़ा। ठीक है, तो जहाँ भी मैं थोड़ा कंफ्यूज रहता हूँ, देखो इस स्टॉक में मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ, बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं हूँ मैं, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं। जब थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ तो मैं उस स्टॉक से अलग हो जाता हूँ, कंफ्यूजन नहीं चाहिए बस, है ना। इस वीडियो का लास्ट स्टॉक है Kopran लिमिटेड। इसका भी नाम शायद आपने नहीं सुना हो। आज के दिन ग्रीन में है ये, मार्केट कैप बहुत ज़्यादा नहीं है, स्टॉक का पी अपने इंडस्ट्री बी के आसपास है, आर ओ सी आर ओ ई जो है कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा, तो हो सकता है इसमें वॉलेटिलिटी दिखाई दे।
डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी कम है, प्रोमोटर्स की होल्डिंग 45% के आसपास है, जिसमें से इन्होंने गिरवी कुछ नहीं रखा। डिविडेंड बहुत देती है ये कंपनी, तो कोई भी कंपनी अगर डिविडेंड ज़्यादा देती है तो उसमें ग्रोथ थोड़ी कम दिखाई देती है। फाइनेंशियल्स ओके दिखाई दे रहे हैं, फाइव परसेंट से, सॉरी फाइव से ऊपर है तो अच्छे हैं, ख़राब नहीं है। अब इसमें हुआ क्या है, इसमें भी इन्वेस्टर्स ने जो है एफ आई आई ने और डी आई आईज़ ने अपने स्टेक को पब्लिक से खींचा है, ठीक है। अराउंड वन परसेंट के आसपास जो है, वन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास स्टेक जो है इन दोनों ने बांट लिया है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे हम लोग मैक्सिमम टाइम का चार्ट अगर देखेंगे, सॉरी ये पीई रेशियो है, मैक्सिमम टाइम का चार्ट देखेंगे तो देखिए पहले तो इसमें कंसोलिडेशन था जो कोई मतलब नहीं बनता जहाँ पे, और उसके बाद इसमें बहुत बुरी वाली तेज़ी आई। जब बहुत बुरी वाली तेज़ी आती है तो बहुत बुरी वाली गिरावट भी आती है, ये मैंने कई बार आपको बताया है। कम टाइम में अगर ज़्यादा तेज़ी मिल जाए तो समझ जाना कि गिरावट भी वैसी हो जाएगी। कैंपस में ऐसे ही हुआ था, ठीक है, वही चल रहा है अभी। और काफ़ी सारे वैसे स्टॉक्स हैं, तो कुछ स्टॉक्स के वैसे नाम आप लिखना चाहो तो कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो। यहाँ से इसने जो तेज़ी दिखाई है, अभी ये वापस इस लेवल पे जाके अगर वापस आता है तो फिर ये वापस यहाँ पे आने के लिए एक टारगेट बन जाएगा, ठीक है। पहले यहाँ पे टारगेट बनेगा, फिर यहाँ पे, यहाँ पे, ऐसे करके हम लोग के लेवल्स बनते रहते हैं अलग-अलग। और लेकिन उल्टा हो सकता है अगर ये इसको ब्रेक कर जाए, अगर ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तो ब्रेकआउट एंट्री यहाँ पे कई सारे लोग करेंगे। मैं ब्रेकआउट एंट्री नहीं करता, लेकिन आप में से कई सारे करते होंगे, तो ब्रेकआउट एंट्री भी लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ कि अभी ये ऊपर चल रहा है। आप कैंडल स्टिक चार्ट भी देखोगे तो मैं इसको डेढ़ सौ के ऊपर में कंसिडर नहीं करूँगा, ठीक है। मुझे इसके बिजनेस में भी ऐसा कुछ बहुत ख़तरनाक नहीं दिखाई दे रहा, और प्लस इसमें टेक्निकल भी हिस्ट्री ऐसी कुछ नहीं है जो बहुत बवाल रिजल्ट बना के देगा, ये रिटर्न करके देगा। और इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो में भी हमको ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा जिसमें F I I D I भी इसमें बहुत ज़्यादा बुलिश हो। अभी बाइंग है तो हो सकता है आगे जाके सेलिंग भी कहीं पे दिखाई दे जाए। यहाँ शॉर्ट टर्म में क्या पता वो लोग बेच के निकल जाएँ, है ना। तो इसलिए मैं इसमें इस पॉइंट पे तो एंट्री नहीं करूँगा। डेढ़ सौ के नीचे अगर कभी जाता हुआ दिखता है तब मैं इसे दोबारा ट्रैक करना शुरू कर सकता हूँ। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही, और अगले वीडियो में हम लोग कुछ और स्टॉक्स को डिस्कस करेंगे। हो सके तो आज के जो गिरे हुए स्टॉक्स हैं जिसमें हम एंट्री वगैरह कर सकते हैं उनको डिस्कस करेंगे आगे आने वाले वीडियो में, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।